तो बहुत बहुत स्वागत है मेरे सभी फ्यूचर ऑफिसर्स और सीरियस एस्पिरेंट का। एग्जैक्टली कल exam होने के बाद सबसे बड़ा प्रश्न और सबसे अहम प्रश्न आपका जहन में है कि सर कट ऑफ क्या जाने वाला है। तो चलिए आज ब्रॉडर एनालिसिस लेके मैं आपके सामने हाजिर हूँ। बट कट ऑफ से ज़्यादा ये भी ज़रूरी है आपके लिए जानना कि बाकी की तैयारी में आपको लगना है। पहले देखो ग्रेजुएशन लेवल में बहुत अपॉर्चुनिटी है, CDS आपके पास है, CAPF आपके पास है जो कि अगस्त में होने वाला है, फिर से AFCAT अगस्त में होने वाला है, सितंबर में फिर से CDS लगा हुआ है, TA का exam भी सितंबर में लगने जा रहा है, ICGAC का भी exam आपके सितंबर में लगेगा। तो बहुत सारे exam हैं जो बैक टू बैक हैं। इसलिए MKC की जो प्लानिंग है हम आपको एटलीस्ट वन ईयर के प्रोग्राम में लेते हैं, जहाँ CDS, AFCAT, CPF, ICGAC, TA हर तरह के exam में हम आपको अपॉर्चुनिटी दिलाते हैं और फाइनली एश्योर करते हैं आपकी श्योर शॉट सक्सेस। तो एग्जैक्टली MKC का जो हमारा ग्रेजुएशन लेवल का प्लान है CDS, CPF, AFCAT, ACC, TA, ICGAC का, that is a plan जो हमको 100% गारंटीड सिलेक्शन को लेकर के हम स्ट्रैटेजी बना के आपके साथ तैयारी कराते हैं। अब सबसे बड़ा प्रश्न है कि सर exam के बाद थोड़ा कट ऑफ एनालिसिस, 2022 फर्स्ट की बात करूँ तो 136 का रहा, 2022 सेकंड की बात करूँ तो 138 गया IMA, एंड 2023 फर्स्ट की बात करें तो 132 गया IMA का। तो IMA का देख सकते हैं काफ़ी हाईएस्ट कट ऑफ रहा। वहीं INA की बात करें तो 128, 132 एंड 122 हो गया। FA सबसे हाईएस्ट जाता है 147, 148, 142। बट डे बाई डे आप देखेंगे तो बड़ी हैवी गिरावट भी देखने को मिली है एग्जैक्टली। और इसमें वो आपको देखने को OTA 100, 102, 101 और यहाँ पे भी OTA women 100, 102 and 101 देखने को मिला। अब देखो कई पेपर में चीज़ें देखने को मिली, CDS paper was overall tough अगर हम कहें। नए क्वेश्चन पैटर्न आए इंग्लिश में, अगर इंग्लिश की अंडरस्टैंडिंग अच्छी है तो आप कर सकते हैं बढ़िया। History economic questions were civil services exam बिल्कुल उस स्टैंडर्ड के पूछे गए IAS level के। मैथ वाज ऑल्सो टफ, इतना ईजी नहीं था, मॉडरेट टू हार्ड ही कहेंगे हम लोग इसको। Questions were from the CAPF PYQs, ज़्यादातर क्वेश्चन देखने को मिले हैं जो कि central arm police force exam के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से भी उठाए गए। Fundamentally GK questions were related to the NCERT again, फिर इससे NCERT को उन्होंने सही प्रूव किया। तो ये ओवरऑल एनालिसिस है जो कल के पेपर में हुआ। अब आते हैं आपके कट ऑफ को लेके। IMA इस बार थोड़ा रिड्यूस हो रहा है, 125 से 130 के बीच में अगर आप कर रहे हैं। अभी तक आंसर की नहीं मिला ही तो Major Kalshi Classes की वेबसाइट पर जाके आप आंसर की सेक्शन में CDS के आंसर की देख लीजिए, सबसे एक्यूरेट और सबसे up to the mark answer key है भारत की, तो उसको जरूर देख लीजिए वहाँ जा करके। और IMA का 125 से 130 बीच आ रहा है तो आप श्योर शॉट हैं और अगले exam की तैयारी में लग जाएँ। INA इस बार 120 से 125 मिलेगा, FA इस बार 130 से 135 मिलेगा, OTA भी 90 98 जाएगा और वीमेन तो 90 98 रहेगा। तो ये एनालिसिस था जो मुझे आपको बताना था, इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए। तो कट ऑफ इसी के आसपास जा रहा है। अब आपको अगली तैयारी अपने SSB में बेहतर स्कोर की करनी है और अगले रिटन exam के लिए करनी है। और अगले रिटन एग्जामिनेशन के लिए अगर CDS के इस भारत में कहीं स्पेशल ऑफलाइन ऑनलाइन बैचेस चलती हैं, CDS, AFCAT, CPF और ICGAC और TA special, तो बिल्कुल Major Kalshi Classes एक रियल और सच्चाई की तैयारी जो एग्जैक्टली आपको ग्रेजुएशन लेवल पे कमीशन कैटेगरी में अपॉर्चुनिटी देती है। तो बिना देरी किए बैचेस स्टार्ट हो चुकी हैं। कॉल करें हमारे ऑफिशियल नंबर nine six nine six double three double zero double three पर और फटाफट कॉल करके आप बैचेस तेज़ी के साथ बुक करिए, क्योंकि अगले exam में हमें आपको और बेहतर स्कोर के साथ बेहतर सफलता की ओर ले जाना। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत। कोई क्वेरीज हो तो कमेंट सेक्शन में पूछ लें। Thank you.